दोस्तों आपको पता ही होगा कि अच्छी बॉडी बनाने के लिए exercise के साथ में आपको अच्छी डाइट लेना बहुत जरूरी है और इसलिए आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत सस्ती वाली डाइट प्लैन बताने वाला हूँ जिसको आज माके आप अपनी बहुत अच्छी बॉडी बना सकते हो आपको किसी भी protein supplement की protein powder की जरूरत नहीं है जो मैं आपको डाइट बता रहा हूँ ये खा कि आप अपनी बॉडी बहुत अच्छी बना सकते हैं जो मैं आपको diet plan बताऊंगा इसमें मैं 5 meals बताऊंगा क्योंकि अच्छी body बनाने के लिए आपको minimum 5 meal लेना एक दिन में बहुत जरूरी है उसके साथ में अलग-अलग timing में मैंने divide किया है तो उस बात को भी आप लोग ध्यान रखियेगा कि किस time में क्या खाना है सबसे पहले आते हैं अपने सुबे के breakfast पे जो breakfast हमें लेना है 8-9 बजे के बीच में इसमें आपको क्या लेना है इसमें लेना है एक glass दूद उसके साथ में आप ले सकते हैं मूँफली 25 ग्राम मूँफली लेनी ही आपको जो बिना छिलके वाली मूफली होती उसी को खरीदेगा वो आपको सस्ती पड़ती है उसके साथ में आप ले सकते हैं सोया बीन 25 ग्राम या फिर आप लोग ले सकते हैं भुना चना 25 ग्राम ये हो गया हमारा सुबे का नाश्ता उसके बाद में जो अगला टाइमिंग है जो हमारा होगा लंच जो कि हमको 11 से 12 बजे के बीच में करना है इसमें हमें लेने हैं दो अंडे अगर आप लोग वेजिटेरियन हैं तो आप लोग अंडे की जगाँ पे ले सकते हैं 50 ग्राम पनीर उसके साथ में आपको लेना है रोटी या आप चावल भी ले सकते हैं मैं प्रिफर करूँगा कि आप रोटी ले बहुत से लोग क्या होता है कि रोटी वो बहुत नॉर्मल सी चीज़ समझते हैं एक बात मैं आपको बता दो तो जो आपको घर में नॉर्मल रोटी बनती है, अगर पतली रोटी बनती है, तो उसमें मिनिमम चार ग्राम प्रोटीन होता है, और अगर थोड़ी मोटी रोटी बनती है आपके घर में, तो उसमें 6 ग्राम प्रोटीन होता है, जो कि एक अंडे के प्रोटीन के बराबर होता ह तो आप लोग रोटी ले वो जादा अच्छा है उसके साथ में आप लोग ले सकते हैं सबजी या फिर आप लोग ले सकते हैं डाल डाल आप लोग किसी की भी ले सकते हैं मैं आपको प्रिफर करूँगा कि आप लोग डाल ले डाल में प्रोटीन आपको थोड़ा जादा मिल तो ये हो गया हमारा लंच जो कि हमें 11 से 12 के बीच में करना है उसके बाद में आते हैं अपने प्री वर्काउट मील जो कि हमें एक्सेसाइज करने से पहले खाना होता है जिसका टाइमिंग हम रख रहे हैं तीन से चार बजे के बीच में इसमें आपको क्या लेना है इसमें आ 3-4 बजे के बीच में उसके बाद में आपको लेना है post workout meal जो कि आपको अपनी exercise करने के बाद मिलेना है जिसका timing हम रखेंगे 5-6 बजे के बीच में आपको मैं एक बाद बता दू कि post workout meal में जो हम exercise के बाद लेते हैं उसमें हमें protein की मातर थोड़ी ज्यादा लेनी होती है इसमें हम क्या लेंगे दो अंडे लेंगे अगर आप लोग vegetarian है तो आप लोग 100 ग्राम पनीद ले सकते हैं उसके साथ में minimum हमें 3 रोटी लेनी है उसके साथ में हमें डाल लेनी है ज्यादा देर में खाना मत खाईए थोड़ा सा पहले खाईए और उसके बाद में खाना खाने के एक दू घंटे बाद आप लोग सो सकते हैं जो हमने रात का खाना रखा है वो रखा है आठ से नौ बजे के बीच में बहुत भारी खाना नहीं खाना होता है रात में आपको इसमें आप लोग क्या ले सकते हैं? पनीर ले सकते हैं, 50 ग्राम पनीर ले सकते हैं और उसके साथ में आपको लेना है भुना चना 50 ग्राम ये दोनों चीजें आपको साथ में खानी हैं जो हमारा पनीध होता है इसमें slow digestive protein होता है जो धीरे धीरे पचता है हम लोग रात भर सोते हैं तो हमारी body को धीरे धीरे protein मिलता रहता है और इस diet को अपना के आपको daily 120 gram से लेके 130 gram protein मिल जाएगा देखिए आपको protein कितना लेना होता है फूरे दिन में ये भी मैं आपको बता दू माली जागर आप लोग 60 kilo के हैं तो आपको 120 gram protein लेना है मतलब आपका जितना वजन होता है उसका जट दुगना gram आपको protein लेना होता है और जो मैंने आपको diet बताई इसमें आपको 120-130 gram protein अराम स मिल जाएगा तो दोस्तों ये diet आजमा कि आप बहुत अच्छी body बना सकते हैं बहुत सस्ते में किसी supplement की आपको ज़रूरत नहीं है कैसा लगा मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करिएगा comment करिएगा वीडियो में अपने दोस्तों में share करिएगा और इसी तर